हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे और देख सकते हैं अभी हम ये बगीचे में हैं और यहां पर क्यों आया है तो सबसे पहली बात है कि यहां पर सर्सो लगाना है और पापा भी सर्सो लगाएंगे तो बोले थोड़ा चलो से हमारे हां सर्सो लगाया जा रहा है क्योंकि घर में जब काम होता तो अच्छा लगता है थोड़ा सा देख के घूंके और हेल्प करके तो गैज देख सकते हैं पापा सर्सो का बुआई कर रहे हैं बीना इसको हाल चलाए बोह रहे हैं और यह दो चास हो गिया उसके बाद फिर भारिस हो तो थोड़ा सा इसमे थोड़ा सा गहास जनम आया तो इसको फिर से दुवारा इसमें हाल चलेगा लेकिन पहले सर्सो का बीच डाल ले रहें इसके बाद फिर इसमें हाल चलाएंगे और इसको प्लैन कर एंगा तो देख सकते हैं इसको समतल किया जा रहा है और इसमें बीज डाल दिया गया है तो थोड़ी दिर में ये भी कंपलीट हो जाएगा और अच्छा है गर में लगाना चाहिए गर का खेती है और गर का चीज होता है खाने के लिए वो सबसे सुद्ध होता है तो इसमें सरसो अभी लगवक इतना साथ तीन या चार मैने में ये कंपलीट हो जाता है मार्च से पहले ये सरसो कटना स्टार्ट हो जाएगा बारिस तो बहुत परिसान किया उसके बाद ये बारिस जब कंपलीट हो गया तो फिर से दुवारा कंपलीट करना पड़ रहा है तो बारिस भी कभी ज़्यादा नुक्सान कर देता है और अब से लेंगे घर भूख लग गया है लगवक एक बज़ गया है तो लंच भी करना जरूरी है तो देख सकते हैं पसिना पसिना हो गए दूप में और सारा सामान लेके अब घर जा रहे हैं सरसो लग गया है अब तीन महेना इंतजार किजिए उसके बाद तीन से चार महेने में सरसो त्यार उसके बीच में साग खाने को मिल जाता है ठंडा के सीजन में सरसो का साग और पराठा बहुत टेश्टी बनते हैं तो अभी हम घर आ गये हैं और पिछले साल यहां पर आलू लगा हुआ था लेकिन इस साल भी भिंडी लगा हुआ है भिंडी यह लास्ट सीजन चल रहा है इसका बहुत मतलब अच्छा है फलता है घर में और बारिस का तो बेंडी भी फल आच्छा अब लास्ट है तो यहां पर इसको फिर हल चलवा के हो सकता है इसमें फिर से सबजी कुछ लागेगा हमारे ब्लॉग का दो करेक्टर हैं एक रिसव एक मम्मी क्या मम्मी हां तो आज मम्मी का फास्टिंग है ना मम्मी हां और चट पूजा भी भी निनन अजडिक आ रहा है तो आभी मार्केट जा रहे हैं साम का लगबाँ सअडै चार बच गिया है लेट हो रहा है तो जल्दी से मारकेट निकलते हैं और आते हैं कुछ मुछ सौपिंग करके क्या जी stun करता हैं तूंको किया ला देना जो जो लाईएगा तो जो मिलेगा देखते हैं पूछेंगे दुकंदार को जो है आपके पास तो बोलेगा क्या धोता है जो आम पथा नीया बच्चा बोले जो लाने तो हम बोले तो दे दीजे नहीं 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 सकते हैं मार्केट आए और छटगाट भूमे नहीं ऐसा हो नहीं सकता है यह तेवार ही ऐसा है तो देख सकते हैं यह बुलेट ट्रेन है और हम लोग बुलेट ट्रेन के अंदर अभी काम चल रहा है इदर तो हमको लोको पाइलेट बनना है उसके लिए वेकेंसी अभी आया नहीं आएगा तो हम उसको फॉरम फिल करेंगे और सबसे पहले हमी इसको चलाएंगे यहां लोको पाइलेट सीट यहां है और यहां पर हम बैठेंगे आप सब इंतजार कीजेगा टाइम होते ही हम बुलेट ट्रेन को दोड़ा देंगे तो देख सकते हैं राज जानवार का कितना अच्छा डेकोरिस्टन किया गिया है बहुत यह अच्छा डेकोरिस्टन किया गिया इस पर अच्छा लग रहा है देखके मतलब कलर फूल लग रहा है अब हम लोग घर जा रहे हैं मार्केट से और भीड़ बहुत ज्यादा है मार्केट में तो टाइम थोड़ा ज्यादा लग गिया और लगवग साम का साड़े छे बज़ गिया तूरा अंधेरा हो गया देख सकते हैं और यह चछट फुजा का डेकोरेशन किया गिया है हर साल इसी तरह डेकोरेशन किया जाता है तो गाइस देख सकते हैं मार्केट से आ गया है और इस अब को समोसा नहीं मिला क्योंकि मार्केट में आज मार्केट से आये तो इधर आमारे अरिया में जहां-जहां समोसा मिलता है तो हम क्या कर सकते हैं क्या कर सकते हैं तो आप समया तक वीडियो को देखने हैं तो नहीं लाइक सब्सक्राइब करें तो नहीं लाइक सेयर करें और नहीं सब्सक्राइब करें लेकिन अगला वीडियो में जरूर सब्सक्राइब करें तो नहीं लाइक सेयर करें और नहीं तो क्या मेलते हैं आप सबसे ले वीडियो में बाई गुट नाइट गुट नाइट गुट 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 झाल